हेलो फ्रेंड्स आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है रेनुदा किचिन चैनल पे तो आज हम बनाने जा रहे हैं गाजर का अचार कैसे डाला जाता है अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब मी किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर दें क्यों आप सभी को मेरे चैन चलिए बनाते हैं हम गाजर का अचार कैसे डाला जाता है यह देखिए यहां पर गाजर ले लिए हैं गाजर मैंने एक किलो ली है और गाजरों को मैंने अच्छे से दो लिया है अब इनको हम गाजरों को छील लेंगे गाजरों को हम इसलिए चील रहे हैं क्यों गाजर क्या होता है कभी कभार यह मिट्टी लगी रह जाती है उसको हम छीलेंगे तो इससे मिट्टी हर जाएगी वैसे भी हमने गाजर दूली है लेकिन और अच्छी तरीके से दूलेंगे गाजरों को कि गाजर का अचार डाल रहे हैं बिल्कुल भी हमारा अचार अगर मिट्टी लगी रह जाएगी तो किसकिसा लगेगा अब हमने देखिए सभी गाजरों को छील ली है अब इनको हम एक बार और दोलेंगे अच्छी तरीके से इसमें मिट्टी नहीं लगी रह जाए बिल्कुल भी देखिए पानी में से हमने निकाल ली है इनको हम कट करेंगे पीछे की हम इसको काटके अलग हटा देंगे इसको बीच में से कट करेंगे इस तरीके से इसको हम कट करेंगे चोटे-चोटे पीसों में यह देखिए मैंने इस तरीके से कट कर लिया है इस पीसों में आप चाहें तो अपने हिसाब से बड़ी चूटे कर सकती है गाजर काचार काफी कमी लोग खाते हैं लेकिन आप अगर इस तरीके से डालेंगे गाजर काचार बहुत ही अच्छा डलेगा खाने में भी टेस्ट आएगा यह देखिए हम सभी गाजरों को इस तरीके से कट कर लिया है हमने अब हम इसको बॉइल करेंगे ज्यादा बॉइल नहीं करना है बिल्कुल हलका सा बॉइल करेंगे हम इसको यह देखिए यहां पर हमने पानी गरम करने रख दिया था पहले से पानी हमारा अच्छा गरम हो रह एक मिट ही बॉयल करेंगे इसको हम और फिर एक चलनी में इसको फैला लेंगे ये देखिए ये गाजर मैंने फैला ली है और इसको मैंने कम से कम एक देड़ घंटा अच्छी तरीके से सुखा ली है गाजरों को बिल्कुल भी देखिए आप देख रहे होंगे पानी नहीं है बिल्कुल भी हमारी गाजर अच्छी सी सूप चुकी है बिल्कुल भी गाजर बड़ी एक चमच पीता चमच की तेली है мहें पर उस बहना तेल है यहां पर बनाते हैं अब इन सभी मसालों पहला जबाए मैं डाल लेंगे निळू मैंने बड़ी एक चमोर चमच लिए दोचए प्रयाμrange क्वैfund दॉट सकते हैं इसको हम मसाले को मिला लेंगे, हाँ से ही मिलाएंगे, चमस से या चब किसी से नहीं मिलाएंगे, क्यों हाँ से ही मसाला हमारा अचार में अच्छे से मिल पाएगा, अच्छी तरीके से मिला लेंगे इसको, जो गाजरों में अच्छी तरीके से मिल जाए, ये तेल है, तेल मैं का अचार हमारा काफी अच्छा वनेगा यह देखिए मसाला देखिए बिल्कुल हमने अच्छे से मिला लिया है यह देखिए हमने पूरा मसाला अची तरीके से मिला लिया है यह देखिए अब इसको हम एक डबे में रख लेंगे इन अचार को रख देंगे इसमें इसको हम इस इस तरीके से रख देंगे यह देखिए हमने गाजर काचार इसमें रख दिया है अब इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं और जब हमारा यह गाजर अच्छे से गल जाए तब इसको हम खा सकते हैं किसी के संग भी खा सकते हैं खाना खा रहे हैं उसके संग ले सकते हैं रोटी पराठा किसी के संग भी खा सकते हैं अगर आप सभी और यह देखिए इसको इस्टोर करके रख दिया है अगर आप सभी को मेरी ये गाजर की अचार की रेस्पी पसंद आई हो तो लाइक करें सब्सक्राइब करें तता शेयर जरूर करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आप से भी को मेरी वीडियो कैसी लगी इसको आप बीच बीच में एक बात जरूर है हिलाते जरूर रहिए